सुधांशु जी कृपया मंच पर आ जाएं।
Agenda Aaj Tak में आप सभी का बहुत स्वागत है। आपके साथ मैं हूं चित्रा त्रिपाठी और कांग्रेस पार्टी की भारत जोड़ो यात्रा कन्याकुमारी से शुरू हुई और इस वक्त राजस्थान के बूंदी में है। आठ राज्यों के 40 जिलों को कवर करती हुई दो किलोमीटर की यात्रा अब तक वो तय कर चुकी है। लेकिन कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा से क्या ज्यादा जरूरी है कांग्रेस के लिए वोट जोड़ो यात्रा किया जाए? क्योंकि गुजरात में कांग्रेस पार्टी का जो हाल हुआ, इतिहास में पहली बार ऐसा हुआ है जब कांग्रेस पार्टी बीजेपी के सामने गुजरात जैसे राज्य में, जहां 27 सालों से भारतीय जनता पार्टी का शासन है, वहां पर चलती हुई नहीं बल्कि रेंगती हुई नजर आई। लेकिन वहीं दूसरी तरफ अगर हिमाचल प्रदेश की बात करें तो वहां पर बीजेपी की सत्ता को हटाकर कांग्रेस पार्टी ने अपना शासन कर लिया है। लेकिन मुख्यमंत्री को लेकर वहां पर जबरदस्त लड़ाई इस वक्त चल रही है। ऐसे में वोट जोड़ो यात्रा और अपने कुनबे को बचाने की कितनी बड़ी चुनौती कांग्रेस पार्टी के सामने है और बीजेपी का लगातार ये चढ़ता हुआ ग्राफ, उसको रोक पाने में कांग्रेस कामयाब क्यों नहीं हो पा रही? कई ऐसे मुद्दे हैं जिसको लेकर आज हम चर्चा करने वाले हैं और जो दो बेहद खास मेहमान इस वक्त हमारे साथ मंच पर मौजूद हैं। सुधांशु त्रिवेदी जी किसी परिचय के मोहताज नहीं हैं, शब्दों के जादूगर हैं आप, ऐसा लगता है कि जुबान पे आपकी सरस्वती हैं। किसी भी मुद्दे पर कहीं भी बुलवा लीजिए, कितने घंटे आप चाहिए उनसे भाषण देने को कह लीजिए, कोई उनका सानी नहीं है। जोरदार तालियों के साथ स्वागत कीजिए बीजेपी के राज्यसभा के सांसद सुधांशु त्रिवेदी का। imran pratapgarhi जी कई नज्में लिख चुके हैं, 35 साल इनकी उम्र है और सबसे दिलचस्प यह है कि गुलाम नबी आजाद ने अगर कांग्रेस पार्टी छोड़ी है तो माना यही जा रहा था कि राज्यसभा की जो कुर्सी उधर जाने वाली थी वो इमरान के हिस्से चली आई, इससे वो बहुत नाराज हो गए और इस वजह से कांग्रेस पार्टी से अपना सालों का रिश्ता उन्होंने तोड़ लिया। बहुत स्वागत है imran pratapgarhi आपका। शुरुआत सुधांशु जी आपसे ही करते हुए, देखिए गुजरात की तस्वीर बार-बार आप दिखाएंगे, ऐतिहासिक जीत है आपकी और यकीनन प्रचंड बहुमत जो जनादेश आपको आ, आगे लेकर जाता है, इतिहास के स्वर्णाक्षरों में भी आ, ये लिखा जाएगा बीजेपी के। लेकिन जैसे ही आप गुजरात दिखाएंगे वैसे ही वो हिमाचल प्रदेश लेकर आपके सामने आ जाएंगे। तो चुनौती तो बड़ी है बीजेपी के सामने भी। आपका राज्य चला गया लेकिन आप बार-बार गुजरात पर ही टिके हुए हैं।
देखिए, इन जो चुनाव हुए हैं, दो राज्यों के और एक एमसीडी के, इनके चुनाव के परिणाम तीनों पार्टियों के लिए बहुत स्पष्ट हैं। हम एमसीडी में हारे, हमारा वोट एक प्रतिशत बढ़ा, यद्यपि उसके बाद भी हम हार गए। बारह प्रतिशत वोट आम आदमी पार्टी का कम हुआ। हिमाचल हम शून्य दशमलव नौ प्रतिशत से, यानी अड़तीस हजार से कम वोटों से हार गए, उनकी सरकार बनी। ये वो हार है जिसके लिए राजनीति में कहा जाता है हार और जीत राजनीति में होती रहती है, परंतु जो हालत इनके साथ गुजरात में हुआ, जो एमसीडी में हुआ और जो आम आदमी पार्टी के साथ हिमाचल में हुआ कि सारी की सारी सीटों पर जमानत जब्त, उसे हार नहीं कहते हैं, उसे तबाही कहते हैं। This is not a defeat, this is devastation. तो इन लोगों के साथ डिवास्टेशन हुआ, हमारे साथ एक जगह डिफीट हुई, मगर मजे की बात जानते हैं क्या है? हिमाचल जीतने का आपने कहीं सेलिब्रेशन देखा दिल्ली में? नहीं, क्योंकि मुझे लग रहा है हिमाचल जीतने के बाद जश्न की बजाय माथे पर शिकन ज्यादा नजर आ रही है, क्योंकि हिमाचल में भी जीतने के बाद जो मंजर आपको टीवी के ऊपर दिखाई पड़ रहा है, उस पे तो मुझे याद आता है कि शायद कांग्रेस के लोगों को ये लग रहा है कि नहीं जीते थे तो इज्जत ज्यादा बची हुई थी, अब जीतने के बाद इज्जत का फालूदा बनने का संभावना बहुत दिख रही है। पहले तो नेता चुनना है, फिर सबको जोड़ के रखना है, फिर चलाना है। तो मुझे याद आता है अटल जी की एक पंक्ति थी ना, हार में या जीत में किंचित नहीं भयभीत मैं। मगर हिमाचल की जीत के बाद मुझे कांग्रेस के लिए लगता है हार से अधिक जीत में अब बैठा हूँ मैं भयभीत में।
कर्तव्य पथ पर जो मिले ये भी सही वो भी सही, लेकिन ऐसा है नहीं imran pratapgarhi जी आपकी पार्टी में, और आपको तो दो-दो बजे रात तक जागना पड़ रहा है। कैसे पार्षद और नेता हैं कांग्रेस पार्टी में, भाग भाग के दूसरी पार्टियों में चले जाते हैं। हम बताते चले रात भर ये जगे थे क्योंकि इनके पार्षद आम आदमी पार्टी में चले गए थे, उनको पकड़ के खींच के कांग्रेस में ये वापस लेकर आए हैं। ये तो हाल हो गया है कांग्रेस का।
देखिए चित्रा जी, sudhanshu जी ने हिमाचल की हार जीत से ज्यादा हिमाचल में मुख्यमंत्री का चयन कैसे होने जा रहा है इस पर बातचीत की। ये कह रहे हैं कि गुजरात में जो हमारे साथ हुआ है वो तबाही है। मैं ये कह रहा हूँ कि जहाँ से भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष आते हैं, जहाँ उनका घर है, आज एक तस्वीर वायरल हो रही है जिसमें अनुराग ठाकुर जी जेपी नड्डा जी को लड्डू खिला रहे हैं। वो लड्डू पता नहीं हार का है या जीत का है, मैं समझ ही नहीं पा रहा हूँ। वो तस्वीर बड़ी शानदार है, जहाँ से इनके राष्ट्रीय अध्यक्ष जी आते हैं, जहाँ प्रधानमंत्री जी जाके बार-बार रैलियाँ करते हैं, जहाँ गृह मंत्री जी, मुख्यमंत्री कई कई, और नड्डा जी ने तो न जाने कितनी नुक्कड़ सभाएँ की होंगी। वहाँ स्थिति यह है कि जनता ने सिरे से नकार दिया। अब एमसीडी में भी चुनाव था, तीन जगह चुनाव, दो जगह हारे, लेकिन ढिंडोरा किसका पीटा जा रहा है कि नहीं, हमने गुजरात में बहुत बड़ी जीत हासिल कर ली।
जीती नहीं है क्या?
जीते हैं हम, इनकार नहीं कर रहे। हम हिमाचल हम हिमाचल नहीं जीते हैं क्या?
आप क्यों रेंगने लगे गुजरात में?
हम हिमाचल नहीं जीते हैं क्या?
इनका 27 सालों से शासन था वहां पर।
ये ये एमसीडी में नहीं हारे हैं क्या? हारे तो वहां भी है ना, तो फिर उसे स्वीकार करिए ना।
इनका एमसीडी में हारना ज्यादा अच्छा लग रहा है या आपकी जो 8-9 सीटें आई हैं वो?
नहीं नहीं, हमें इनका हारना भी अच्छा लग रहा है और अपना जीतना भी अच्छा लग रहा है।
सुधांशु जी,
देखिए, अब एक बात हिमाचल पे बोल के फिर अन्य पे आता हूं। अगर इनसे पूछा जाए कि हिमाचल की जीत का कारण ये प्रियंका गांधी की उपस्थिति को मानेंगे या राहुल गांधी की अनुपस्थिति को मानेंगे या केवल उत्पन्न हुई परिस्थिति को मानेंगे। और देखिए, वीरभद्र सिंह जी की पत्नी ने, जो प्रदेश अध्यक्ष हैं वहां, काउंटिंग के दिन सुबेरे कह दिया था कि सीएम तो होगा वीरभद्र जी के परिवार से ही। अब उसके बाद आपने देखा पहली बार ऐसा हुआ, बड़ा सा पोस्टर लगा जिसमें बड़ी सी फोटो स्वर्गीय वीरभद्र सिंह जी की और छोटी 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 में प्रियंका जी की भी और राहुल जी की भी। अब इसीलिए शायद मुझे लगता है कि आपने कभी दिल्ली में, हम तो गुजरात जीते तो हमने तो हमने तो उसको स्वागत किया, हमारा भव्य समारोह हुआ, क्यों नहीं हुआ इनके यहाँ? क्योंकि हकीकत तो हमको पता है। खैर, अब मैं दूसरी बात कहना चाहता हूं, जो गुजरात में हुआ, गुजरात में अगर आप देखें तो 27 वर्ष के बाद इतना बड़ा ऐतिहासिक जनादेश, और तुलना किससे की जाती है कि माधव सिंह सोलंकी का हमने 1985 का रिकॉर्ड तोड़ा जो उन्होंने 149 सीट्स पाई थी। मगर आपको पता है वो किस आधार पर आया था? के एच ए एम खाम, चार जातियों के खांचे में समाज को बांटकर एक से दूसरे को लड़ाकर इंदिरा जी की हत्या की सहानुभूति की लहर पे सवार होकर वो पाए थे। और यहां मोदी जी के नेतृत्व में हमने सबको जोड़कर, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास साथ में लेके और विकास के नए पथ के ऊपर आते हुए हमने आकर यह ऐतिहासिक जीत दर्ज की है।
हिमाचल में क्यों नहीं चला ये फॉर्मूला?
आ, हम तो ये बात स्वीकार कर रहे हैं कि हिमाचल में हम 0.9% वोट से स्लिप कर गए, तो वो तो स्लिप थी।
मैं
मल्लिकार्जुन खड़गे जी कल इसी मंच पर थे, उनका उनका ये कहना है कि एक वोट से जो जीतता है वो सदन के अंदर बैठता है, जो एक वोट से हारता है वो सदन के बाहर खड़ा रहता है।
नहीं नहीं, अरे हम हाँ, हाँ बिल्कुल हमने सही बात बोला।
हम्म
जैसे अभी 2020 का मैच होता है, एक टीम है जो आखिरी ओवर में दो गेंदे शेष रहते हुए एक विकेट से हार गई, हार है। और एक वो दौर था, याद करिए पुराने टेस्ट मैच के जमाने में एक हार होती थी, defeated by an innings and 300 runs, तो वो भी हार थी। तो अगर इस हार को उस हार को बराबर, क्योंकि जो हमारी हार है वो हार और जीत है, चलती रहती। इनकी जो हार है वो पीढ़ियों में कहीं एक आध बार होती है, जो स्वतंत्र भारत के इतिहास में देखिए गुजरात में
चित्रा जी, मैं मैं जवाब दूं? चित्रा जी,
आ, बस इनकी बात को, हाँ।
32 सीटें, एक लाइन, 32 सीटें ऐसी थी गुजरात में जो कांग्रेस कभी नहीं हारी थी आजादी के बाद।
उसमें भी यदि सत्रह पे रह गए तो अब आप उसे सिर्फ हार कहें तो मैं उनके विवेक पे छोड़ता हूं।
चित्रा जी, सुधांशु जी ने शुरू, शुरू नहीं, पहला, पहला जो, हाँ वो सवाल मैंने सुन लिया है, आप वो सवाल मैंने सुन लिया है, मैं एक एक सवाल का जवाब दूंगा।
इन्होंने इनका एक सवाल जो सबसे बड़ा बड़ा सवाल था, प्रियंका गांधी को जीत का सेहरा पहनाएंगे या फिर राहुल गांधी नहीं पहुंचे इस वजह से वहां पर जीत मिली?
इनका सवाल है कि प्रियंका जी को सेहरा या राहुल जी नहीं पहुंचे इसका सेहरा। मैं इनसे पूछना चाहता हूं कि हिमाचल की हार का सेहरा जेपी नड्डा जी को है या फिर नरेंद्र मोदी जी को है? पहला प्रश्न। दूसरी बात यह कहना कि गुजरात में माधव सिंह सोलंकी खाम फैक्टर पर जीत करके आए थे। आपको पता है बीजेपी किस फैक्टर पर जीत के आई है? मोरबी में 135 लाशें बिछी थीं, मुद्रा पोर्ट पर हजारों करोड़ के ड्रग्स पकड़े गए थे, 22 बार ऑफिशियली पर्चा लीक हुआ था गुजरात में। अपने आप को बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा देने वाली पार्टी ने बलात्कार के जघन्य आरोपियों को, 11 आरोपियों को रिहा किया और इनके प्रत्याशी ने उसे संस्कारी बताया। ये फैक्टर है, जीत के आए हैं, हम इनकी जीत को आ, देख रहे हैं, स्वीकार कर रहे हैं, इसमें कोई दो राय नहीं। जीत के आए हैं, हमने वो मंजर भी देखा है कि ऊना में किस तरह से दलितों को पीटा गया। तो ये तमाम फैक्टर थे जिस पे जीत कर आए। हम आज बहस करने के लिए, हम, हम आज, हम आज बहस करने के लिए बैठे हैं भारत जोड़ो यात्रा से।
इन तमाम फैक्टर पे कौन जीतता है? आप जिस मोरबी का जिक्र कर रहे हैं वहां पर भी कांग्रेस के मुकाबले बीजेपी जीती।
हाँ बिल्कुल, मुझे यही हैरत है ना कि जहां 135 लाशें बिछी हों वहां भी बीजेपी जीत के आई है।
आप जिस गोधरा में होकर आए,
मैं हैरत में हूं, आपको भी हैरत में होना चाहिए, पूरे देश को हैरत में होना चाहिए कि 135 लाशें बिछी थी, असली गुनहगार बाहर थे, टिकट काटने वाले और जो गार्ड थे वो जेल भेजे गए और उसके बाद भी बीजेपी जीत के आई।
उन्होंने एक्शन किया, बीजेपी कहती है तुरंत हमने एक्शन कर दिया वहां पर। हम्म। पानी में डूबकर जिसने लोगों को बचाया उसको टिकट दिया था बीजेपी ने,
हैरत, हैरत में होना चाहिए, हैरत में होना चाहिए। पानी में हमारे कार्यकर्ताओं ने ज्यादा डूब करके बचाया था लोगों को, मेरे पास विजुअल है कई।
क्यों नहीं जीती फिर कांग्रेस?
अब ये, ये सवाल देश से मुझे पूछना है कि क्यों नहीं जीती, ये, ये सवाल पूछना है, ये मेरे लिए भी, ये हर मनुष्य के लिए, भारत के हर जागरूक व्यक्ति के लिए ये प्रश्न होना चाहिए कि जहां पे 135 लाशें महीने भर के बीच में चुनाव था और बिछी थी, उसके बाद भी वहां बीजेपी जीत के आई, तो प्रश्न तो बनता है।
हम्म। नहीं तो आप बता, अब हिमाचल में जीते नहीं, दोनों अलग-अलग नहीं हो सकता है ना।
जहां रंग रोगन अस्पताल का ज्यादा कराया गया इसलिए क्योंकि प्रधानमंत्री जी को दौरा करना था, तो देश के लिए सवाल तो है, बहुत बड़ा सवाल है।
अब तो रिजल्ट आ चुका है ना, अब तो, अब तो नतीजे आ चुके हैं इमरान जी, लेकिन जब आप इस पर सुधांशु
हाँ आ चुके हैं, आ चुके हैं, हमने स्वीकार किया है, हमने स्वीकार किया है भाई, हम नतीजों से भाग कहां रहे हैं।
एक्चुअली में देखिए क्या होता है, कोई कोई भी दुर्घटना होती है तो जनता के मन में एक विचार होता है कि इस पे कौन सी पार्टी संवेदनशील है और कौन सी ईमानदारी से काम कर रही है। मोरबी की घटना हुई, दुखद थी, दर्दनाक थी, हृदय विदारक थी, परंतु प्रधानमंत्री जी ने जाकर डिस्ट्रिक्ट लेवल पे समीक्षा बैठक की। किसी घटना में आप बताइए, सीएम नहीं पीएम ने जाकर डिस्ट्रिक्ट लेवल के ऊपर समीक्षा बैठक की और बाकी जो वहां पे जिस ढंग से सरकार ने पंद्रह मिनट के अंदर कार्रवाई की वो सब छोड़िए। मैं तो एक बात कहना चाहता हूं, जिस जिसको इन्होंने मुद्दा बनाया, गुजरात में मोरबी क्या हुआ, उत्तर प्रदेश में हाथरस, उन्नाव, लखीमपुर, और तो और सबसे ज्यादा पंजाब में बनाए थे ना किसान आंदोलन, क्या हुआ, साफ। तो आपको सोचना चाहिए कि जो आप सोचते हैं वो हकीकत है या जो इकोसिस्टम में आपको दिखाई पड़ता है वो हकीकत है।
हाँ।
अन्यथा मैंने एक नहीं तीन अलग अलग राज्यों का उदाहरण बताया, पाँच अलग अलग घटनाएँ बताई जिनको आपने बहुत बड़ा बनाया, बहुत मीडिया में उठाया, पर हकीकत में क्या हुआ, वास्तविकता में जानते क्या है?
बिल्कुल चित्रा जी, बहुत अच्छी बात कही सुधांशु जी ने कि हमें सोचना चाहिए कि जो हम मुद्दे उठाते हैं वो हकीकत है या फिर जो इकोसिस्टम बता रहा है वो हकीकत है। हमें भी हैरत है कि हम जो मुद्दे पूरे देश के सामने, आँखों के सामने हैं, जो दिख रहे हैं, हाथरस में रात के दो बजे दलित बिटिया जलाई गई, ये हमने नहीं कवर किया, मीडिया के साथियों ने उसके विजुअल दिखाए। मोरबी में संवेदनशीलता की बात कर रहे हैं, बहुत संवेदनशीलता थी।
गए थे ना प्रधानमंत्री,
प्रधानमंत्री जी के विजिट करने से पहले अस्पताल का रंग रोगन हुआ, नई टाइल्स लगी। जितना ध्यान अस्पताल के रंग रोगन में लगा, रख रखाव में लगा, उतना पुल के रख रखाव में लगा होता तो मौतें नहीं होती।
तो अब पीएम ने तो कहा नहीं होगा, पीएम ने तो नहीं कहा होगा ना कि रंग रोगन करवाइए आप।
तो किस, किसने करवाया? आप, आपने पूछा, आपने, आपने नहीं पूछा होगा कभी नहीं।
स्थानीय स्तर पे जैसे मैंने पूछा था हर्ष सांघवी से, जो जो वहां के गृह मंत्री थे, मैंने पूछा था हर्ष सांघवी जी मेरे साथ, एक सेकंड, एक सेकंड सर, imran pratapgarhi जी, imran pratapgarhi जी, ठीक है, हमने लाइव वो सेशन चलाया था,
आप जो, जो चित्रा जी, जो माहौल था वहां आप ये प्रश्न पूछ ही नहीं सकती, आप ये प्रश्न वहां पे पूछ ही नहीं सकती थी, ये प्रश्न पूछने का माहौल नहीं रहा होगा। 135 लाशें बिछी हों और आप, आप मुझे बताएँ, संवेदनशीलता का आलम यह है कि उधर, उधर कफन बनाए जा रहे थे और इधर प्रधानमंत्री जी कपड़े बदल के उद्घाटन कर रहे थे, झंडी दिखा रहे थे।
हमने पूछा था कि ये किसका फैसला था। देखिए दो चीजें इमरान, हाँ।
फिलहाल आज बहस है कि भारत जोड़ो यात्रा से बात बनेगी या नहीं बनेगी। हम भारत जोड़ो यात्रा पे बहस करें, विषय पे रहें, ठीक है, ये विषय से जुड़ी हुई बात थी, लेकिन हम भारत जोड़ो पे भी करें, हम भारत जोड़ो यात्रा पे भी बात करें।
नहीं नहीं, तो यही पूछा जा रहा है ना, भारत जोड़ो यात्रा, वोट जोड़ो यात्रा की जरूरत कहीं ज्यादा नहीं है आपको?
नहीं, बिल्कुल है, हमने जोड़ा, हम हिमाचल जीते हैं।
हम्म। आपकी वजह से आम आदमी पार्टी राष्ट्रीय पार्टी बन गई।
आगे, आगे के, आगे के बाकी चुनाव में आम आदमी पार्टी से इनकी, इनकी, इनकी नूरा कुश्ती ज्यादा अच्छी है।
हाँ, आपका सारा वोट शिफ्ट हो गया उधर,
सत्येंद्र जैन जी अंदर मालिश कराते हैं, ये वीडियो रिलीज करते हैं, इनका मामला ज्यादा बेहतर है उनसे।
आपके भी पार्षद उधर चले जा रहे हैं।
हम, हम उस पर, हम उस पर कुछ वापस लौट आए, वापस लौट आए।
हाँ, तो क्यों गिड़गिड़ाना क्यों पड़ा है कि वापस आओ मत जाओ?
गिड़, किसने कहा कि गिड़गिड़ाना पड़ रहा है?
एक गया एक ही को लेकर आए ना आप
जिस जनता ने, जिस जनता ने, चित्रा जी कल का, कल की स्थिति बताऊं, जिस मुस्तफाबाद की जनता ने उन्हें जिता के भेजा था वो सड़कों पे निकल आई डंडा लेकर के, और जिसको, जिसको कहते हैं कि बटोर करके कहा कि नहीं, तुम्हें जिस पार्टी से जिताया था उस पार्टी में रहो।
पार्षद के लिए। आपके ऐसे नेता हैं, आप सोचे खुद ही भद पिटवा रहे हैं आप अपने नेता की कि जनता को बाहर निकलना पड़ा है डंडा लेकर कि वापस आओ इस पार्टी में।
मैं जिम्मेदारी से बात कर, नहीं आप कह रहे हैं, आप इसको कैसे कमा, कमाल, कम, मेरी बात सुनिए, प्रधानमंत्री जी जिनके कहने पे यूक्रेन का युद्ध रुक रहा था, कृपाल परमार याद है आपको हिमाचल के, उनको फोन किया था बागी उम्मीदवार की बैठ जाइए, बात नहीं मानी उसने, और आप हमारे नेताओं को कोस रही हैं, प्रधानमंत्री की बात नहीं मान रहे हैं लोग।
हम्म, हम्म,
माना क्या, माना क्या
सुधांशु जी,
देखिए, इनके, इनका अंदरूनी मामला है पार्टी का, कोई गया फिर बाहर आ गया, one step forward two step backward, situation awkward, वो इनके साथ अलग विषय है।
प्रधानमंत्री की बात?
परंतु हम एक बात कहना चाहेंगे, इन्होंने अभी कहा नूरा कुश्ती, ये आम आदमी पार्टी को सत्ता की दहलीज पालकी ढोकर किसने पार कराई थी सबसे पहले? याद करिए, दिल्ली में आठ सीटें इनकी थी, अट्ठाईस सीटें उनकी थी। सबसे पहले सत्ता की की दहलीज इन्होंने पार कराई पालकी ढोके, और फिर भैया उन्होंने ऐसा काम किया कि पंजाब तो ले ही गए और गुजरात में जहां ये मुख्य विपक्षी दल थे उसमें भी इनकी हालत ऐसी कर दी कि अब इनके लिए तो वो लाइन लगती है कि और हम खड़े खड़े मोड़ पर लुटे लुटे पालकी लिए हुए कहार देखते रहे, कारवां गुजर गया गुबार देखते रहे। अब जहां तक ये भारत
चित्रा जी, चित्रा जी,
इनकी बात हो जाए, इसी अंदाज में जवाब दीजिएगा आप, एक बार इनकी बात हो जाए।
जोड़ो यात्रा की बात है, भारत जोड़ो यात्रा देखिए, भारत जोड़ो यात्रा दिखाई पड़ रही है कि देखिए इन्होंने कितनी अच्छी बात कही, भारत जोड़ो यात्रा से भी हिमाचल में जीत मिली।
हाँ, भारत जोड़ो यात्रा, बोलिए बोलिए।
देखिए राहुल गांधी जी की दूरदृष्टि का कोई सानी नहीं है। अमेठी से बैठ के उन्होंने देख लिया था कि मैं हारने वाला हूं, तो कितनी दूर तक मैं जाकर चुनाव लड़ सकता हूं, तो वायनाड पहुंच गए थे, उसके आगे जाना संभव नहीं था, शायद समुद्र आ गया था। और देखिए रिमोट सेंसिंग की टेक्नोलॉजी आपने आजकल सुनी होगी, पर ऐसा नहीं सुना होगा कि केरल से शुरू हुए, तमिलनाडु में पहुंचे, कर्नाटक में पहुंचे, महाराष्ट्र में पहुंचे और हिमाचल में जितवा दिया। मतलब इतनी जबरदस्त दूरदृष्टि और इतनी जबरदस्त रिमोट सेंसिंग टेक्नोलॉजी किसी ने नहीं देखी होगी। और कैसी यात्रा की, केरल में उसके साथ दिखाई पड़ा जो गाय काटने वाला था। अरे फादर जोसेफ के पास चले जाते नहीं, तमिलनाडु में उस फादर के पास जाएंगे, जॉर्ज पुनिया के पास, जो कहता है कि मैं भारत की धरती पर पैर नहीं रखना चाहता कि मेरे पैर गंदे ना हो जाएं। तो आप देखिए ये महाराष्ट्र में आते हैं तो सावरकर जी के खिलाफ बोलने लगते हैं, और इससे ज्यादा राजनीतिक बुद्धिमत्ता किसे कहेंगे कि आके कहते हैं गुजरात का चुनाव और कहते हैं गुजरात में फैक्ट्री क्यों चली गई। आप सोचिए कि इससे ज्यादा बुद्धिमान नेता आपने नहीं देखा होगा। इसलिए इसमें भारत से जुड़ाव कम, भारत से दुराव ज्यादा दिख रहा।
हम्म,
वैसे भारत जुड़ा नहीं जुड़ा, राहुल जी की दाढ़ी तो बढ़ गई।
हाँ बहुत, देखिए देखिए पहुंचे कहाँ, पहुंची वहीं की खाक जहां पे खमीर था।
राहुल जी की दाढ़ी पर आप लोगों का ज्यादा ध्यान है, लेकिन जल्दी से आप पहले जवाब दे दीजिए। हाँ,
हाँ, राहुल जी की दाढ़ी बढ़ गई है। नरेंद्र मोदी जी की दाढ़ी बढ़ाई जाती है, राहुल जी की अपने आप बढ़ी है, बेतरतीब बढ़ी है, जो ये दर्शाता है कि वो लगातार जनता के मुद्दों पे सड़क पे चल रहे हैं। इनके मुद्दे क्या हैं? राहुल जी की दाढ़ी कैसे बढ़ी? इनके मुख्यमंत्री गुजरात में भाषणों में राहुल जी की दाढ़ी पे बात करते रहे। इस पे बात नहीं करेंगे कि पेट्रोल, पेट्रोल डीजल कितना महंगा हो गया, गरीब की थाली में निवाला नहीं है, इस सब पे बात नहीं करेंगे। फिर ये बताएंगे कि राहुल गांधी जी के साथ तो फला चल रहे थे, फला चल रहे थे, फला चल रहे थे। इनके पास गिनाने के लिए क्या है? राहुल गांधी जी की टी शर्ट बड़ी महंगी है, भाजपा के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से फोटो पोस्ट होती है। इनके पास गिनाने के लिए क्या है? राहुल गांधी जी का ट्राउजर, राहुल गांधी जी की दाढ़ी, राहुल गांधी जी का टी शर्ट। मसला जानती हैं क्या इसकी बुनियाद में क्या है? राहुल जी जो यात्रा कर रहे हैं, हाँ दूरगामी, ये कह रहे हैं ना राहुल जी की बड़ी दूरदृष्टि, हाँ बहुत दूरदृष्टि है। इस बार सच में बहुत दूरदृष्टि के साथ राहुल जी ने भारत जोड़ो, भारत जोड़ो, भारत जोड़ो यात्रा शुरू की।
कितनी दूर का है? 24 है दूर में या 24 छोड़कर आगे का है?
राहुल जी जानते हैं कि इस देश में जब तक नफरत कम नहीं होगी तब तक भाजपा कम नहीं होगी।
हाँ,
तो राहुल गांधी जी नफरत कम करने के मिशन पे निकले हैं, डर कम करने के मिशन पे निकले हैं लोगों के। और मैं कन्याकुमारी से इस यात्रा का हिस्सा रहा हूं, मैं लगातार पैदल चला हूं। मैं तो सुधांशु जी को भी आमंत्रण दूंगा कि आइए, ये कितनी निश्चल यात्रा है, मोहब्बत से भारत को जोड़ने की यात्रा। राहुल गांधी जो लोगों के बीच में जा रहे हैं, नब्बे नब्बे साल की, अस्सी अस्सी साल की बुजुर्ग माएँ आ रही हैं, बच्चियां आ रही हैं, नौजवान आ रहे हैं, बेरोजगार आ रहे हैं, अलग-अलग सेक्टर के लोग आ रहे हैं, राहुल गांधी जी से मिल रहे हैं।
वोटों में क्यों नहीं कन्वर्ट कर पा रहे हैं?
कन्वर्ट होगा, कन्वर्ट होगा।
कब होगा?
एक परिणाम आया है अभी, और आगे राज्यों के चुनाव आने दीजिए, लोकसभा का चुनाव आने दीजिए, इतना जल्दी में।
कब होगा? वहां तो राहुल जी पहुंचे ही नहीं। बीजेपी को लोग कह रहे हैं कि राहुल गांधी जी जिन राज्यों से दूर रहते हैं वहां पर जीत जाती है कांग्रेस।
हाँ, इस बार हमने थोड़ा लंबा टास्क लिया, इस बार हमने थोड़ा लंबा टास्क लिया है, इस बार हमने थोड़ा लंबा टास्क लिया है।
हाँ,
और देखिए, ये राहुल जी को गुजरात बुलाने के लिए परेशान थे, हिमाचल बुलाने के लिए परेशान। अच्छा, राहुल जी को ये कुछ मानेंगे भी नहीं, फिर बुलाने के लिए परेशान क्यों रहते हैं, मैं नहीं समझ पा।
ये सवाल तो बड़ा है सुधांशु जी।
कहते थे शहजादा, राजकुमार, राजकुमार है वो, प्रधानमंत्री जी, गृह मंत्री जी, पूरी भाजपा पार्टी।
हाँ,
एक शहजादा, एक राजकुमार आपके शब्दों में, तथाकथित शब्दों में, पिछले नब्बे दिन से ज्यादा, ढाई हजार किलोमीटर से ज्यादा पैदल चल चुका है।
डर तो नहीं गई है बीजेपी? हम्म,
सिर्फ एक, एक सूत्र है उसका, नफरत छोड़ो भारत जोड़ो। इसमें बुरा क्या है? जब भारत जुड़ने की बात आती है तो बुरा क्यों लगने लगता है इनको?
डर गई है बीजेपी राहुल गांधी से।
देखिए बताता हूं। पहली बात तो मैं इनकी एक बात के लिए तारीफ करूंगा, जो दाढ़ी वाली बात थी, अब इनके मुंह से निकल गया कि वो भी शायद मोदी जी को देखकर मोदी जी की प्रेरणा से इन्होंने कर लिया है। यानी पहले तो सरकार गई मोदी जी की वजह से, फिर पार्टी का नेतृत्व गया, अब शायद ये भी करना पड़ गया जो इनके वाक्य से ये दिखाई पड़ा। अब दूसरी बात, इन्होंने कहा नफरत के खिलाफ। राहुल जी ने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की हैं, उसमें उन्होंने कहा है कि आरएसएस की विचारधारा के खिलाफ उनकी ये भारत जोड़ो यात्रा है और इसके लिए तो वो तीन पीढ़ियों से लगे हुए हैं। मगर हुआ क्या है? अरे जनाब, ये जिस रास्ते पे आप चल रहे हैं ना, जिस रास्ते पे आप कह रहे हैं कि नफरत की विचारधारा, आरएसएस की विचारधारा, हिंदुत्व के खिलाफ आप चलते रहे और कहां पहुंचे हैं कि इनके लिए तो वो लाइन आती है कि कश्ती भी नहीं बदली, दरिया भी नहीं बदला, पर इन डूबने वालों का जज्बा भी नहीं बदला। है शौक सफर ऐसा, एक उम्र हुई हमने, मंजिल भी नहीं पाई, रास्ता भी नहीं बदला।
अब इसी अंदाज में जवाब देना होगा इमरान जी।
सुधांशु जी ये कह रहे हैं कि हाँ, हम ऐसे रास्ते पर निकले हैं, हाँ चट्टान बने हम होंगे खड़े, जो भी आंधी का रास्ता है हम उस रास्ते पर निकले हैं जो कि गांधी का रास्ता है।
हाँ,
हम गांधी के रास्ते पे निकले हैं। आप गांधी के रास्ते को बुरा मानते हैं? आप गांधी के रास्ते को गलत मानते हैं? गांधी जी ने अंग्रेजों के खिलाफ आंदोलन किए, यात्राएं की। जब गांधी जी अंग्रेजों के खिलाफ विदेशी वस्त्रों की होली जला रहे थे तो किसी को लगा था कि आजादी मिल जाएगी? वस्त्र जलाने से आजादी मिल जाएगी? आज राहुल जी यात्रा पे निकले हैं तो कह रहे हैं कि वोट में कैसे परिवर्तित हो जाएगा, यात्रा करने से वोट में कैसे परिवर्तित होते?
दोनों की तुलना इमरान जी, लेकिन आप कैसे कर सकते हैं? देखिए 2024 के इलेक्शन के पहले
मैं कर सकता हूं। जो हर जालिम से, चित्रा जी, जो हर जालिम से टकराएगी वो आंधी बनाऊंगा। नए अंग्रेज आए हैं, नया गांधी बनाऊंगा।
2024 के इलेक्शन से पहले 13 राज्यों में विधानसभा के चुनाव हैं। मौजूदा वक्त में हिमाचल प्रदेश जाने के बाद 17 राज्य ऐसे हैं जहां पर या तो बीजेपी है या सहयोगियों के साथ है। आप तीन राज्यों में हैं, कांग्रेस की तीन सहयोगियों के साथ है। बीजेपी जैसी इतनी बड़ी पार्टी से कैसे लड़ेगी कांग्रेस?
आप जब इतनी बड़ी कहती हैं तो इतनी पे इतना जोर क्यों देते हैं? कितनी बड़ी है? 1231 विधायक उनके हैं, 700 कुछ विधायक हमारे हैं, इतनी भी बड़ी नहीं है ना।
303 सांसदों वाली पार्टी है वो।
एक, एक दिन, एक दिन ये दो थे, आज यहां पहुंचे हैं, फिर दो पे पहुंच जाएंगे, हो सकता है।
हाँ, तो उसके चार साल पहले ही तो बीजेपी बनी थी ना।
इसमें कौन सी बड़ी बात हो गई? जब आप इतनी कहती हैं तो बड़ा प्रेम झलकता है उसमें।
जब ये दो थे तो उसके चार साल पहले ही बनी थी बीजेपी।
इत, आप देखिए, मेरी बात सुने, मेरी बात सुने, ये, ये हार जीत उतार चढ़ाव राजनीति का हिस्सा है, लोकतंत्र का हिस्सा है, इसे हम भी स्वीकार करते हैं, इसे इन्हें भी स्वीकार करना चाहिए, लेकिन ये स्वीकार नहीं करते।
और आप सोचिए कांग्रेस देश की सबसे पुरानी पार्टी है। मोदी युग जब से शुरू हुआ है लगातार ग्राफ गिरा नहीं है कांग्रेस पार्टी का।
नहीं, मोदी युग, युग क्या? युग या तो सतयुग होता है, या तो द्वापर होता है, या तो कलयुग होता है, या तो त्रेता होता है। मोदी युग क्या है?
आ,
अरे उनके युग में कांग्रेस पार्टी का ग्राफ लगातार गिर रहा है, तो बीजेपी कहती है मोदी युग में
नहीं देखिए,
हम, हम इसी, इसी युग में लगातार लोकतांत्रिक मूल्यों के लिए सड़क से संसद तक लड़ रहे हैं, जनता के मुद्दों पर लड़ रहे हैं, महंगाई पर लड़ रहे हैं।
कांग्रेस पार्टी जा रही है।
हम सवाल कर रहे हैं कि रसोई गैस 400 की जो थी वो 1150 की क्यों हो गई?
हम्म।
हम प्रश्न कर रहे हैं, हम इनसे लगातार पूछ रहे हैं। हम, हम, हम उस युग के असर में नहीं आए।
और सुधांशु जी, रसोई गैस पे तो बीजेपी जवाब देगी नहीं।
बिल्कुल मैं जवाब देता हूं।
हाँ,
पहली बात, युग कोई भी हो, अगर राहु काल लग जाता है तो फिर सारा युग जो है वो ध्वस्त हो जाता है। अब जो इन्होंने रसोई गैस की बात कही, मैं कहता हूं सब लोग अपने अपने मोबाइल खोलिए और देखिए, जनवरी 2014 में एलपीजी गैस का सिलेंडर बारह सौ इकतालीस रुपए का था। आज कोविड के बाद, रशिया यूक्रेन वार के बाद, जब पूरे दुनिया की अर्थव्यवस्था पूरी तरह ध्वस्त होती चली जा रही है, उसके बाद भी ग्यारह सौ रुपए का है। इस परिस्थिति में भी, इसलिए आज देश की जनता को यह समझाना आसान नहीं है।
हाँ, पूरा, पूरा चित्रा जी, पूरा देश ये बताए कि 2014 में उसे कितने का मिलता था।
अब एक, एक मिनट, एक मिनट हम बता रहे हैं साहब, बारह सौ इकतालीस का था, जाके चेक करिए।
2014 में आप सब यहां पढ़े लिखे लोग बैठे हैं, बताएं आपको कितने का मिलता था?
और जिस चार सौ,
जब आपको रसोई गैस का सिलेंडर मिलता था तो वो कितने का मिलता था? ये बहुत अच्छा, मतलब ये
वो कह रहे
हाँ बताइए,
शब्दों की
हैं बारह सौ कुछ रुपए।
बताइए, बताइए कितने का था?
शब्दों की बाजीगरी, शब्दों की जो बाजीगरी आप करके आंकड़ों में उलझाने की देश की जनता को प्रयास कर, जनता बैठी है ना, मेरा, मेरा कहां काम मानेंगे आप, मुझे बताइए ना।
नहीं नहीं, बात कितने का था, कितने का था? नहीं नहीं, आंकड़ों में नहीं, मैंने आंकड़ा अभी चेक करिए। आप अपने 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 टर्न पे बोलिए मान्यवर।
नहीं नहीं, पूछे जनता से ना,
आ, हमने तो जनता से कहा, आपसे कहा भी नहीं, आप काहे उस पे वो हो गए। हाँ मैं बता रहा हूं, चार सौ रुपए का सब्सिडी का सिलेंडर था, जो छह मिलते थे और नौ थे, जी नहीं, छह सिलेंडर मिलते थे, सारे लोगों का छह सिलेंडर में काम चलता था।
आप जनता को तो 400 का ही मिलता था ना।
चुनाव के समय आपने नौ किए थे, और वो भी सब्सिडी क्यों खत्म हुई ये बताता हूं। एलपीजी की सब्सिडी अक्टूबर 2014 में खत्म हुई, उससे पहले पेट्रोल की सब्सिडी अक्टूबर 2010 में खत्म हुई, उससे पहले की सब्सिडी 2005 में खत्म हुई। क्यों खत्म हुई? एक जनवरी उन्नीस को डब्ल्यूटीओ के साथ उस समय की सरकार ने जो एग्रीमेंट किया था, उससे पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स की बाकायदा टाइम फ़ेज़ सिस्टम था कि सब्सिडी खत्म करनी है और आज के सरकार के पास कोई अधिकार नहीं है कि वो किसी भी तरीके से दाम कम कर सके, सिवाय एक तरीके से कि टैक्स कम कर दे। केंद्र सरकार ने दो बार टैक्स कम किया, हमारी राज्य सरकारों ने दो बार टैक्स कम किया, मगर पूछिए कि इनकी राज्य सरकारों ने कम किया क्या?
ऊँट के मुँह में जीरा हो गया ना सर वो तो।
देखिए चित्रा जी, यही बात है ना
वो बात तो ठीक है,
हाँ।
कि आप सवाल पूछेंगे यहाँ का तो लेके जाएँगे आपको आंकड़ों की ऐसी बाजीगरी बताएँगे, जनता को तो इतने का था इतने का मिलता था। मैं आपसे बहुत विनम्रता से एक बात कर रहा हूं सुधांशु जी, आंकड़ों की बाजीगरी अपनी जगह है। आप बताएँगे कि नौ सिलेंडर देते थे, आज प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना से जो मिलने वाले गैस सिलेंडर हैं उसको कोई रिफिल करा पा रहा है? आप ग्रामीण अंचलों में जाइए, महिलाओं से बात करिए ना।
फिर भी ये क्यों जीत जाते हैं?
आप सिलेंडर में सिलेंडर में काट करके लोग उसके नीचे लकड़ी जला करके खाना बना रहे हैं।
imran pratapgarhi जी, ये बड़ा सवाल है। ठीक है, ये बड़ा सवाल है। आप कह रहे हैं महँगाई बहुत बड़ा है, बेरोजगारी मुद्दा है, ये मुद्दा है, ये मुद्दा, लेकिन उसके बावजूद अगर ये जीत रहे हैं तो इसका मतलब आप समझ
हाँ, अब बड़ा सवाल ये है, ये बड़ा सवाल है कि ये जीत क्यों जाते हैं? मैं बस एक, हाँ, जीत जीत रहे
मैं
रहे हैं।
जीत रहे अब मैं बता नहीं, ये प्रश्न इन्होंने हमसे पूछा है, आ, जीत क्यों रहे हैं?
रीजन बता रहा हूँ।
अब ये मत कहिएगा ईवीएम में गड़बड़ी है, फिर वो ईवीएम गुजरात में
मुझे ऐसा लगता नहीं, नहीं नहीं,
अरे इस चुनाव में वैसे अच्छा
गड़बड़ है और
मैं ये
रहा,
हिमाचल प्रदेश में अच्छा
बिल्कुल नहीं कहूंगा कि ईवीएम
इस चुनाव में
है ना।
में गड़बड़, मैं बिल्कुल नहीं कहूंगा ईवीएम में गड़बड़ी है, मैं
ईवीएम को किसी ने दोष नहीं दिया है, ये एक अच्छी बात है।
हाँ
ये भी नहीं कहूंगा कि मीडिया में गड़बड़ी है,
हाँ,
ये भी नहीं कहूंगा, मैं ये भी नहीं कहूंगा कि आप बताइए, मैं मैं एक प्रश्न एक एक प्रश्न देखिए, आप एक सिर्फ एक एक उदाहरण, एक एक उदाहरण देखिए, एक उदाहरण देखिए, सुनिए चित्रा जी, मेरी भी सुनिए ना, सुनिए ना, मेहमान बुलाया है तो उन्हें बोलने का मौका भी दीजिए।
देखिए मीडिया के एक सेकंड, नहीं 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 imran pratapgarhi जी, अब तो नहीं चलेगा। देखिए गलत जगह, गलत जगह आपने टोका है, गलत जगह। देखिए आज तक की और मीडिया की सबसे खास बात यही है सर, सुनिए ना, आप सुन लीजिए, सुन लीजिए, गलत जगह टोका है तो मैं नहीं बोलने दूंगी, नहीं बोलने दूंगी। आप मेरी बात तो सुनिए, गलत बात नहीं बोलने दूंगी।
अब देखिए एजेंसियों का दुरुपयोग कैसे, सूरत में चुनाव समाप्त हुआ, अगले दिन हीरा कारोबारियों के यहां, मैंने आपका नाम नहीं लिया है, मैंने तो कहा कि मीडिया में भी गड़बड़ी नहीं है, मैं ये भी नहीं कहूंगा, मैंने तो कहा ना, मैंने तो ये कहा कि मैं ये भी नहीं कहूंगा।
आप मेरी बात सुनिए imran pratapgarhi जी, आज तक की या किसी भी मीडिया की, एक सेकेंड सर सुनिए मेरी बात, हमारी नहीं नहीं हमारी ये सबसे, क्यों आप अगर मीडिया की बात करेंगे तो मीडिया में हम सबको लेकर चलेंगे। आप मेरी बात सुनिए, हमारी सबसे अच्छी खूबसूरती यही है कि हमारे ही मंच पर पूरे स्वागत सत्कार के साथ हम आपको बिठाते हैं और आप हमारे खिलाफ बोलते हैं, उसका हम स्वागत करते हैं।
सुनाइए चित्रा जी, हम एक दूसरे के पूरक हैं।
मीडिया की सबसे बड़ी ताकत यही है।
देखिए, हम एक दूसरे के पूरक हैं, मीडिया और सियासत दोनों एक दूसरे के पूरक हैं। हम भी नहीं हैं तो आप भी नहीं हैं, आप नहीं हैं तो हम भी नहीं हैं।
हम्म।
हमें आप बुलाते हैं, हमारा स्वागत करते हैं इसलिए क्योंकि हमारी जरूरत है आपको, आपकी जरूरत हमें भी है। हम एक दूसरे को सम्मान दें, एक दूसरे की सच्चाइयां देश को दिखाएं। तुम्हारी बज़्म के बाहर भी एक दुनिया है मेरे हुजूर, बड़ा जुर्म है ये बेखबरी। हम एक दूसरे के साथ हैं, हम एक दूसरे के पूरक हैं। अब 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 बात ये आ गई, मैं किसी, मैं व्यक्तिगत, मैंने कहा ना, सूरत में चुनाव हुआ, अगले दिन तीस से ज्यादा हीरा कारोबारियों के यहां छापे पड़ने शुरू हो गए।
बेखबरी रहती तो खबर देने के लिए यहाँ क्यों बुलाते आपको? हाँ। हम्म।
टाइमिंग का खेल कितना शानदार है। आप इसे नहीं मानेंगे कि एजेंसियों का दुरुपयोग है।
अब सुप्रीम कोर्ट ने तो कहा ही था सीबीआई तोता है।
अब है क्या कि आप एजेंसियों का, आप एजेंसियों का सदुपयोग कर लीजिए, चुनावों के समय पे, और उसके बाद फिर ये कहिए कि ये जीत क्यों जाते हैं।
हाँ, आप ही के समय में कहा था ना।
हम भी परेशान हैं, जीत क्यों जाते हैं। मुद्दे पूरे देश में इनके खिलाफ हैं, हम भी परेशान हैं, देख रहे हैं। मैंने कहा ना एक सौ मैं मोरबी होके आया, मैं मोरबी, मैं
चौवन फीसदी से ज्यादा वोट प्रतिशत
अब मैं जवाब दे दूँ,
मोरबी होके आया हूं।
हासिल कर रहे हैं वो। हाँ
मैंने कहा ना लाशें बिछी थी फिर भी जीत गए।
अब मैं जवाब दे दूँ।
अब तो देश से सवाल पूछना है कि भाई और कैसे, तुझको कितनों का लहू चाहिए अर्ज़े वतन, कितनी आहों से कलेजा तेरा ठंडा होगा।
देखिए
तो हमें भी तो पूछना है।
सुधांशु जी,
देखिए, पहली बात तो मैं, इन्होंने आंकड़े की बात कही, आज के ज़माने में सबके हाथ में फ़ोन है, जाके चेक कर लीजिए। हमारे ज़माने में कभी भी सिर्फ 2020 कोविड का दौर छोड़ के महंगाई की दर कभी डबल डिजिट में नहीं रही है, अटल जी के ज़माने से लेकर मोदी जी के ज़माने तक, और इनके ज़माने में हमें ज़्यादातर डबल डिजिट में रही है, 10% से ऊपर रही है। ठीक है, 2010-12 में ये बताइए महंगाई डायन खाए जाते किसके ज़माने में बना था गाना? हमारे ज़माने में बना था। ये गाना आप लोगों को याद है? पाउडर वाले दूध की आ, मलाई मार गई, राशन वाली लाइन की लंबाई मार गई, बाकी जो बचा था वो महंगाई मार गई। 26% रेट ऑफ इन्फ्लेशन थी और 2% रेट ऑफ ग्रोथ थी। आज इसके बावजूद स्थिति यह है कि 6.4 या 7% रेट ऑफ इन्फ्लेशन है और ग्रोथ रेट साढ़े सात आठ परसेंट है। खैर कोई बात नहीं, मीडिया के ऊपर बोल रहे हैं जनाब, अरे आपको तो ध्यान रखना चाहिए, आप तो शायर भी हैं और कांग्रेसी भी हैं। जब इमरजेंसी लगी थी तो जानते हैं कौन सा शेर बोला गया था? जो बड़े बड़े शायर हुए हैं, गालिब हुए हैं, ज़ौक हुए हैं, मीर तकी मीर हुए हैं, तो ये शेर कहा गया था इमरजेंसी के लिए, अब तो गालिब ज़ौक साहिर मीर सरकारी, शायरी की हो गई तासीर सरकारी। आप तो उस विचारधारा का प्रतिनिधित्व करते हैं।
जी मैं जवाब दूं?
अगर इंडियन एक्सप्रेस ने सवाल पूछ लिया था तो इंडियन एक्सप्रेस पे छापा पड़ गया था राजीव गांधी के जमाने में।
चित्रा जी,
मैं इंदिरा जी के जमाने की बात नहीं कर रहा हूं, मैं मजरूह सुल्तानपुरी पर को जेल में डाल दिया गया था नेहरू जी के खिलाफ कहने पे, उस पर नहीं बोल रहा हूं।
चित्रा जी,
और आज पिछले आठ सालों में पूरा दुनिया का कोई भी व्यक्ति देख ले, डिजिटल रिकॉर्ड अवेलेबल है, मोदी जी के बारे में क्या क्या नहीं बोला गया मीडिया में बैठ के, घटिया से घटिया बातें, मौत की कामना, मौत के प्रकार, सब कुछ। उसके बाद जलवाए जलाल से रहते हैं और उसके बाद कहते हैं कि साहब हमें बोलने नहीं दिया जा रहा है। ये समझ नहीं पाते हैं, इसीलिए आप समझ नहीं पा रहे हैं कि हार क्यों रहे हैं भाई।
चित्रा जी, चित्रा जी, मैं चित्रा जी, हाँ चित्रा जी देखिए, बहुत बहुत सुधांशु जी ने, सुधांशु जी ने, सुधांशु जी ने क्या बात कही कि ये गाना किस समय बना था?
ठीक है, अब थोड़ा आगे बढ़ जाते हैं। मुझे तो मजरूह सुल्तानपुरी का इन्होंने जिक्र किया, वो लाइनें याद आ गई, हम हैं मताए कूचा ओ बाजार की तरह, उठती है हर निगाह खरीदार की तरह। नहीं ए, एक हाँ।
महंगाई मार गई, महंगाई डायन खाए जात है, बना था, हमारे जमाने में बना था और हमने बनने दिया था।
थी तभी तो बना था।
महत्वपूर्ण बात यह है कि हमने बनने दिया था, हमने पाबंदी नहीं लगाई थी। आज तो स्थिति है कि कहा गया है, सुना गया है, कोई न बोले।
ये पाबंदी लगा रहे हैं।
गाली तो बक रहे हैं बैठ के सब लोग, कुत्ते की मौत और हिटलर की मौत बोल रहे हैं।
सुनिए ना, सुनिए ना सुधांशु जी, अब मेरा टर्म है ना, मेरा टर्म है, मेरा टर्म, विक्टिम कार्ड मत खेलिए, बोलने दीजिए। कहा गया है, मिर्जापुर का वो पत्रकार याद है जिसने मिड डे मील वाली खबर चलाई थी, कितने दिन जेल में रहा था, पत्रकार था वो। और भी कितने पत्रकारों का उदाहरण दूं, याद है आपको जब हाथरस में रात के दो बजे आपकी पत्रकार महिला साथी कवर कर रही थी तो पुलिस कैसे बाड़बंदी कर रही थी? ये आज हमको स्वतंत्रता की बात कर रहे हैं। कहा गया है, सुना गया है कोई न बोले, जबां दराजों को मशवरा है कोई न बोले, अजीब लुकनत पसंद हाकिम से वास्ता है, जो चाहता है, जो सोचता है कोई न बोले, बोले ना कोई। आज आप गाना लिख दीजिए, महँगाई पे जेल चले जाइएगा भाई, लिख, अरे तो कमाल है, हम बोल रहे हैं ना, हम बोल रहे हैं ना, मैं इसलिए जिंदा हूँ कि मैं बोल रहा हूँ।
अरे आप इतना तो बोल रहे हैं, कह रहे हैं बोलने नहीं दिया जा रहा है, ये तो कमाल हो गया। अरे आप कौन हैं?
दुनिया, दुनिया किसी गूँगे की कहानी नहीं लिखती।
सब लोग बोल रहा है, यहाँ पर बैठा हुआ हर शख्स बोल रहा है, किसकी जुबान पर ताला लगा हुआ है?
मेरी बात सुनिए, कहां कितने पत्रकार जेल गए आपको नहीं पता है?
अब यहाँ पर नहीं, नहीं एक सेकेंड सर, आपकी बात सही है, देखिए एक सेकेंड, बिल्कुल ले रही हूँ पक्ष नहीं, लेकिन आप मेरी बात सुनिए, आप अगर ये कहेंगे कि जुबान पे ताला क्यों नहीं, इनसे पूछा जा रहा है सवाल।
नहीं गए, कम से कम पत्रकार साथियों का तो पक्ष लीजिए चित्रा जी, कम से कम पत्रकार साथियों का तो पक्ष लीजिए। आपको, आपको याद है वाराणसी में, वाराणसी में, वाराणसी में एक पत्रकार ने खबर दिखाई, डीएम साहब ने बुला करके क्या हाल किया, मिर्जापुर में जेल भेज दिया।
हम्म
आप कह रही हैं कि पत्रकारों के मतलब सब स्वतंत्रता है, आप मानती हैं?
इमरान जी देखिए, अगर पत्रकारों के दर्द पर हम आ जाएँगे, एक सेकेंड सर, मुद्दे गौण हो जाएँगे, आप मेरी बात सुनिए।
अगर आप सरकार की तारीफ करेंगी तो स्वतंत्रता है, आप सरकार की तारीफ करेंगी तो स्वतंत्रता है, सरकार की तारीफ नहीं करेंगी तो स्वतंत्रता नहीं है।
यही वो देश है जहाँ पर एक वक्त ऐसा आया था जब काला अखबार भी निकला था, और उस दौर को बताने की जरूरत नहीं है
चलिए।
यही वो दौर है जब स्क्रीन भी काली हुई थी टीवी चैनल की।
इमरजेंसी काल की। ठीक है, अब आगे जब बढ़ जाते हैं, मीडिया पर डिस्कशन के लिए ये सेशन नहीं है, मुद्दों पर डिस्कशन के लिए।
बिल्कुल, भारत जोड़ो यात्रा।
एक सेकंड सुनिए, एक सेकंड, हाँ, नाराज होने की जरूरत नहीं है।
नहीं, मैं नाराज नहीं हो रहा, मैं अच्छे से बहस कर रहा हूं
भारत जोड़ो यात्रा राजस्थान पहुँची हुई है, बूंदी में इस वक्त राहुल गांधी हैं, अगले साल वहाँ पर इलेक्शन है।
जी।
आपकी पार्टी के भीतर इतना सिर फुटव्वल है, चाहे राजस्थान हो हिमाचल प्रदेश, इनके वहाँ आज चुन लिए गए भूपेंद्र पटेल जी, आपके वहाँ सिर फुटव्वल अभी चल रहा है।
हाँ, चुन लिए गए। हमारे सिर्फ फटवल पे आप बात कर रही हैं। विजय रूपानी जी क्यों हटाए गए थे पता है आपको? नहीं पता होगा। पूरी पूरी कैबिनेट हटा दी गई, कोई बोल नहीं सका।
आप बताइए, आप बता दीजिए। हाँ,
फिर भूपेंद्र जी चुन लिए गए। उत्तराखंड में तीन मुख्यमंत्री बदले गए, किसी ने चू की नहीं की ना, कर ही नहीं सकते, कर ही नहीं सकते। हमारे यहाँ लोग बोल रहे हैं, लोकतंत्र है, आंतरिक लोकतंत्र है, आंतरिक लोकतंत्र है।
आपके वहाँ बोलते क्या निकल लेते हैं दूसरी तरफ।
हमारे लोग बोलेंगे नहीं तो मीडिया को मसाला कैसे मिलेगा? तो अच्छा है, कारोबार चल रहा है, ठीक है।
जब आपके लोग बोलते कहाँ हैं, वो लोग तो निकल लेते हैं इधर से उधर।
देखिए, इनको लगता है, देखिए हमारी
सर फुटबल चलने दीजिए, आपको वो सर फुटबल लग रही होगी, मेरे लिए वो आंतरिक लोकतंत्र है।
नहीं नहीं नहीं, हम बता रहे हैं, बहुत अच्छा।
हम्म वो कह रहे
बहुत आराम
हमारी नहीं नहीं नहीं, हमारी
हैं आपके वहाँ तो आंतरिक लोकतंत्र है नहीं,
हो,
पार्टी,
दिल्ली से नाम लिखकर चला जाता है।
होता होता तो होता तो आप बताइए, होता तो एक झटके में बिना चुनाव के जेपी नड्डा जी फिर से अध्यक्ष हो गए।
हाँ बता रहे हैं, हमारी
हमारे यहाँ राष्ट्रीय अध्यक्ष वोटिंग से चुने गए। आंत, आं, आंतरिक लोकतंत्र, अरे कमाल
और कौन कितने साल रहा है गिनाया जाए क्या उसको?
देखिए
है,
हाँ,
हमारे और इनमें जमीन आसमान का अंतर है। कारण यह है कि ये सत्ता केंद्रित लीडर आधारित पार्टी है, हम विचारधारा केंद्रित कैडर आधारित पार्टी हैं।
होना भी चाहिए।
इसलिए आज की क्यों, हम इकहत्तर साल से आज तक भाजपा में कोई वर्टिकल डिवीजन नहीं हुआ है।
हमेशा हमारे यहाँ सहज परिवर्तन हुआ है और इनके एक साल के इतिहास में कोई 20 साल बता दें जो डिवीजन ना हुआ हो। मैं एक सौ सैंतीस, अट्ठारह सौ पचासी से आज तक के लिए कह रहा हूं और आज हमको दोष देते हैं। ये बताइए, ममता बनर्जी छोड़ के गई थी तो मोदी जी थे क्या? जब जगनमोहन रेड्डी छोड़ के गए तो मोदी जी थे क्या? जब शरद पवार छोड़ के गए तो मोदी जी थे क्या? जब अर्जुन सिंह छोड़ के गए तो मोदी जी थे क्या? उससे पहले के दौर में चले जाइए, जगजीवन राम देवराज छोड़े थे तो मोदी जी थे क्या? अरे तब भाजपा थी क्या? निजलिंगप्पा, कामराज, चौधरी चरण सिंह, चंद्रशेखर, नीलम संजीव रेड्डी, क्या बात करते हैं मान्यवर।
अरे सुधांशु भाई, हमारे यहाँ से, हमारे यहाँ से सुधांशु भाई, हमारे यहाँ से, हमारे यहाँ से छोड़ के जाएंगे तो जगह है, लोग चले जाते हैं।
जब जब सत्ता छूटती है तब तब कांग्रेस टूटती है, क्योंकि आप सिर्फ सत्ता के कारण गोंद में लगी रहती है। मैंने अब अपने अपने टर्न पे बोलिए भाई, अपने अपने टर्न पे प्लीज प्लीज प्लीज, अपने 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 टर्न पे। और आंतरिक लोकतंत्र का मैं उदाहरण देता हूं।
बोलिए। हम्म,
जब यह देश स्वतंत्र हो रहा था और देश के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू, जो 15 अगस्त सैंतालीस को प्रधानमंत्री नहीं बने तो 2 सितंबर 1946 को कैबिनेट मिशन प्लान के तहत अंतरिम सरकार के प्रधानमंत्री बने थे। अप्रैल 46 में कांग्रेस की मीटिंग बुलाई गई कि जो कांग्रेस का अध्यक्ष होगा वही अंतरिम सरकार का नेतृत्व करेगा, और उसके लिए जो वोटिंग हुई तो एक वोट मिला पट्टाभी सीतारमैया को, दो वोट मिले, अ, कृपलानी जी को, और सारे के सारे वोट मिले बचे हुए, अ, सरदार पटेल को और नेहरू जी को जीरो, और जीरो वोट खा के प्रधानमंत्री बने। अद्भुत लोकतंत्र, ऐसा आपने लोकतंत्र कहीं देखा ही नहीं होगा दुनिया के इतिहास में। ऐसा करने वाले लोग अब आज लोकतंत्र की दुहा-, दुहाई देते हैं। और अंतिम प्रधानमंत्री जो इनके हुए, एक लाइन, अंतिम प्रधानमंत्री, अ, डॉक्टर मनमोहन सिंह, उनकी जुबानी बोल रहा हूं।
बोलूं अब मैं? टर्म शुरू हुआ।
प्रणब मुखर्जी जी के पुस्तक विमोचन के समय उन्होंने खुद बोला मंच से कि जब मुझे प्रधानमंत्री बनने को कहा गया तो मैं प्रणब दा के पास गया। मैंने कहा प्रणब दा आप मुझसे अधिक योग्य हैं, प्रणब दा आप सबसे अधिक योग्य हैं, मगर मैडम ने मुझे कहा है प्रधानमंत्री बनने के लिए। तो आपका लोकतंत्र नेहरू जी से लेके और सरदार मनमोहन सिंह तक सबने देखा।
इमरान।
देखिए सुधांशु जी, आप ये कह रहे हैं कि हमारे यहाँ से छोड़ के लोग दूसरी जगह चले जाते हैं। हाँ चले जाते हैं। आपके यहाँ से छोड़ के जाएं कहाँ? आडवाणी जी बेचारे कहाँ जाते? जोशी जी कहाँ जाते? सिद्ध सिद्धरमैया जी, ओ, इनके ये येदियुरप्पा जी कहाँ जाते? कोई जगह है क्या? जाएंगे ईडी सीबीआई जितना कुछ है सब पीछे पड़ जाएगा। तो इससे है चुप होके बैठे रहो। एक, एक नई पार्टी इनके यहाँ बनी है, उसका नाम है मार्गदर्शक मंडल पार्टी। वहां जाते हैं लोग, आराम से बैठते हैं, बिल्कुल आराम से, बोल नहीं सकते, एक शब्द नहीं बोल सकते, नहीं जा सकते, कहीं नहीं जा सकते। वही एक पार्टी है जहां जा सकते हैं। दूसरी बात, अब ये कह रहे हैं कि आंतरिक लोकतंत्र, नेहरू जी, नेहरू जी का हवाला देके इतिहास में चले जाएंगे। विचार कहेंगे हम विचार, हम वैचारिक रूप से बड़े सुदृढ़ लोग हैं, जिन्ना के साथ मिलकर के सरकार बनाने वाली विचारधारा आज ये कहेगी नेहरू जी को कोसेगी। नेहरू जी ने इस देश के लिए जो किया है उसको स्वीकार नहीं करेंगे, क्योंकि किसी का बेहतर स्वीकार कर ही नहीं सकते। बस कोसो, उस समय देश की परिस्थितियाँ कैसी थी उस पर चर्चा नहीं करेंगे, बस नेहरू जी के कद को छोटा करना चाहेंगे। नहीं छोटा होगा, कितना भी प्रयास कर लीजिए सुधांशु जी, नेहरू जी का कद इतना बड़ा है, इतना बड़ा है कि आप कोई भी जब उनकी आलोचना करने के लिए उनके साय में खड़ा होगा तो बहुत बौना नजर आएगा। अब दूसरी बात, मनमोहन सिंह जी और प्रणब दा की, मैं भी ये मानता हूँ कि आप मोदी जी से ज्यादा योग्य हैं, ज्यादा पढ़े लिखे हैं, ज्यादा डिग्रियाँ हैं आपके पास, आपको प्रधानमंत्री होना चाहिए, लेकिन आप नहीं हैं, आप नहीं, आप नहीं है, आप नहीं है, आप नहीं है तो बने वो, बने ना, दस साल प्रधानमंत्री, आपके पास भी आप बन जाइए, बात करिए भाजपा वालों से, आपको बना दे, लगे कि हाँ एक पढ़ा लिखा प्रधानमंत्री आया है, मैं स्वागत करूँगा, मुझे बेहद खुशी होगी सुधांशु भाई, मुझे लगेगा कि मैंने, मैंने जिसके साथ बहस की आज वो प्रधानमंत्री है, मुझे अच्छा लगेगा, कितना अच्छा हो अगर ऐसा हो जाए, काश, मैं दुआ करूँगा भाई के लिए।
सबसे ज़्यादा डिग्रियाँ किसके पास थी? मनमोहन सिंह के पास थी ना। का हुआ? का हुआ? अच्छा तो बताइए फिर, प्रधान, प्रधानमंत्री बनने के लिए वो नहीं होता है। चलिए अब मैं जवाब दे दूँ, आज मैं जवाब दे दूँ आपको, आपको जवाब दे दूँ। अभी आपने एक बात बोली, ये बताइए आप तो शायर हैं, अकबर इलाहाबादी कैसे शायर थे?
हाँ, अब ये आप, आपके टेस्ट पे डिपेंड करता है ना, आपके टेस्ट पे डिपेंड करता है ना।
क्या बड़े थे कि छोटे थे? नहीं आप बताइए। नहीं नहीं, आपके हिसाब से बड़े शायर थे कि छोटे थे?
नहीं, हम कह रहे हैं किसी भी शायर के बारे में हमसे राय लेने से बेहतर है आपकी पसंद पे डिपेंड करेगा ना।
नहीं नहीं, आपकी नजर में वो बड़े शायर थे कि नहीं थे? अब हाँ ठीक।
नहीं, बहुत बड़े शायर थे, अच्छे शायर थे, इसमें कोई दो राय नहीं।
अब ये अकबर इलाहाबादी का शेर है, कौम के गम में खाते हैं डिनर हुक्काम के साथ, रंज लीडर को है बहुत मगर आराम के साथ। किसके लिए है? मोतीलाल नेहरू और जवाहरलाल नेहरू के लिए कि दिन में कांग्रेस के लिए धरना, शाम को अंग्रेज अफसरों के साथ डिनर। सौ साल पहले कहा गया, हमने छोटा नहीं किया जनाब, आपने खुद किया है। इसलिए हम ये कहना चाहते हैं कि इसीलिए मैंने एक शायर को कोट किया जिसमें कोई इसको हल्का उदाहरण क्या होता है?
बड़ा हल्का उदाहरण था, आप जैसे बौद्धिक आदमी से इतने हल्के उदाहरण की उम्मीद नहीं की जाती।
क्यों? अरे भाई, अब इनको भाई इतने बड़े हो गए कि अकबर इलाहाबादी हल्के नजर आने लगे।
वो शेर हल्का था, वो शेर हल्का था, वो शेर हल्का था।
भाई साहब सुनिए सुनिए, अभी सुनिए मान्यवर, अभी से उड़ने लगे हवा में, अभी तो शोहरत नई नई है।
शुक्र है कि आप अकबर भी आपको अच्छे लग रहे हैं, इलाहाबाद भी अच्छा लग रहा है। आप, अरे वाह, शबीना जी का शेर सुनाएँगे आप?
तो इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ, अगर आपको उसमें हल्के लगने लगा, नहीं नहीं, तो मैं इसलिए कह रहा हूँ कि आपका मैंने वही बताया।
हाँ, मैं उसका अगला शेर सुना दूँगा, मेरा कारोबार वही है, मुझे कोई दिक्कत नहीं।
अरे मैं तो आपकी विकेट पे आके बैटिंग कर रहा हूँ भाई, इसलिए मैंने वो एग्जाम्पल बताया आपको।
अरे भाई आइए हमारी पिच पे आइए, यही तो अच्छी बात है ना, भाजपा चाहती है कि उसकी पिच पे जाएँ हम, ये हमारी पिच पे आके बैटिंग कर रहे हैं, ये अच्छी बात है, मुझे खुशी है इस बात।
और मैं जो आपको, अच्छा मैंने जो आपको बताया, अच्छा मैं, अच्छा सुनिए, जो मैंने आपको बताया,
पहली बार सुधांशु जी किसी दूसरी की पिच पे जाके बैटिंग करने को मजबूर हुए हैं।
अच्छा नहीं नहीं नहीं, हम तो दूसरे की पिच पे आके बैटिंग करते हैं और आपकी पिच पे आपको बैटिंग करके जवाब दिया मैंने। अब मैं आपसे पूछ रहा हूँ, हमने इतने नेता आपके गिनाए साठ साल में, आपको तो ध्यान भी नहीं होगा, ये सब मोदी जी की वजह से छोड़ के चले गए थे।
चलिए, नहीं मुझे ध्यान नहीं है, मेरी बड़ी उम्र कम है, मेरी ध्यान ज्यादा कहाँ है।
ये बताइए, नहीं नहीं, हम तो हमारी और आपकी दोनों की उम्र से पहले बता रहे हैं। ये बताइए, ये निजलिंगप्पा कामराज मोदी जी की वजह से छोड़ गए थे, चौधरी चरण सिंह नीलम संजीव रेड्डी मोदी जी की वजह से छोड़ गए थे, जगजीवन राम देवराज अर्स मोदी जी की वजह से छोड़ गए थे।
नहीं नहीं, आपकी हमसे ज्यादा है भाई। इसका मतलब, इसका, इसका, इसका मतलब आप मान रहे
अपने अपने टर्म में बोलिए
ठीक है,
हैं, चित्रा जी,
प्लीज, अपने
अब जरा लौट आते हैं, भारत
चित्रा जी एक बात,
अपने अपने टर्म पे,
जोड़ो
चित्रा जी एक बात,
अपने
यात्रा पर हो गई।
इस का
अपने।
हो गई
टर्न पे, एक मिनट
मतलब
बातें आप लोगों की, हो गई,
एक
सुधांशु जी मान रहे
जल्दी से
मिनट, एक लाइन एक लाइन,
हैं कि आडवाणी जी,
जल्दी से एक एक लाइन में।
अपने अपने टर्न पे
मुरली मनोहर
ठीक है ठीक है
प्लीज, मैं आपके में नहीं डिस्टर्ब
जोशी जी का जो हाल है
ठीक है, मुद्दे पर
कर रहा था।
वो मोदी जी की वजह से है।
लौटने हो गई अब आप दोनों लोगों की बात, ठीक है, ठीक।
इसका मतलब इसका मतलब सुधांशु जी मान रहे हैं, सुधांशु जी मान रहे हैं कि आडवाणी जी का, मुरली मनोहर जोशी जी का, येदियुरप्पा जी का जो हाल है वो मोदी जी की वजह से है।
देखिए, नहीं नहीं नहीं, सुनिए भाई, अरे भाई आप क्या बात कर, हमारे यहाँ जो छोड़ के गया वो लौट के आया और उसने देखा कि मान सम्मान उसका भाई अपने अपने टर्न पे बोलिए, अपने अपने टर्न पे बोलिए, मैं आपके में एक बात नहीं बोलता हूं।
बेचारा कहां जाएगा, कहां जाएगा
अब मैं आपको बताता हूं, मैं खुद था उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में जब कल्याण सिंह जी वापस लौट के आए और उनसे पूछा गया कि आप भाजपा में क्यों लौट के आ गए, तो जानते उन्होंने क्या जवाब दिया?
जी?
सूरदास जी का वो पद पढ़ा कि मेरो मन अनंत कहां सुख पावे और जैसे उड़ी जहाज को पंछी फिर जहाज पर आवे। तो भारतीय जनता पार्टी में एक नेता बताइए जो हमें छोड़ के गया हो बड़ा हो गया हो, और आपके में एक नेता बताइए जो बड़ा ना हो गया हो, बड़ा ना।
कहां, मैं कह तो रहा हूं कहां जाए, कहां जाएगा
भाई अपने अपने टर्न पे बोलिए प्लीज, अपने टर्न का इंतजार करिए, मैंने तो गिना दिया ना। ममता बनर्जी छोड़ के गई तो बड़ी हो गई, जगन मोहन रेड्डी छोड़ के गए तो बड़े हो गए, शरद पवार छोड़ के गए तो बड़े हो गए। आपके में जिसकी जान छूट गई वो बड़ा हो जाता है। और हमारे यहाँ जो भी व्यक्ति किसी कारणवश गया तो लौट के आके महसूस करता है कि मान सम्मान हमारा हमारे ही यहाँ है और किसी में नहीं है। इसलिए मैं कहना चाहता हूं, पार्टी के अंदरूनी लोकतंत्र और इन सारी चीजों के बारे में सबको बहुत अच्छी तरीके से पता है। और जो मैंने फैक्ट बोला था, आपने नेहरू जी के बारे में कहा हल्की बात, तो अब मैं हल्की बात यह कहता हूं, 2 सितंबर 1946 को भारत का संविधान नहीं बना था। नेहरू जी किसकी शपथ लेकर प्रधानमंत्री बने थे? लॉर्ड वेवेल ने शपथ दिलाई थी। क्वीन के प्रति निष्ठा की शपथ लेकर यूनियन जैक झंडे के नीचे खड़े होकर भारत के प्रधानमंत्री बने थे। और कह रहे हल्की बात, बताइए हल्की बात है कि भारी बात है?
सुधांशु जी? सुधांशु जी, हिंदू महासभा जिन्ना जी के साथ आपके दोनों लोग, हाँ आप अब आएंगे जी, हिंदू महासभा और आपके जिन्ना जी, आपके जिन्ना जी, आपके जिन्ना जी, दोनों लोगों ने किसकी शपथ लेकर के सरकार बनाई थी?
जिन्ना जी कहते कहते दिल की आरज़ू लबों पे आ ही गई, कहते कहते दिल की आरज़ू लबों पे आई।
किसकी शपथ लेकर सरकार बनाई थी? तब तो संविधान भी नहीं बना था।
सुनिए, भारतीय जनता पार्टी भारतीय जनसंघ की तो थी नहीं, किसके जमाने की बात कर रहे हैं आप?
हाँ, आज ये कहेंगे कि हमारा उनसे कोई रिश्ता ही नहीं था।
नहीं नहीं, किसके किस किसके जमाने की बात कर रहे हैं?
आज ये कहेंगे कि उनसे हमारा कोई रिश्ता ही नहीं था।
नहीं नहीं, आप बताइए ना।
आप ही तो कह रहे हैं कि मैं विचारधारा वाली पार्टी हूं, मैं वैचारिक पार्टी हूं।
अरे आप बताइए ना। अच्छा चलिए चलिए, अब दूसरी बात कह रहा हूं, अब दूसरी बात।
हम कह रहे हैं, सुनिए सुधांशु जी, मेरी बात पूरी होने दीजिए ना। आप, आप, आप मुझे, मुझे रोकेंगे, मैं, आप मुझे रोकेंगे, मैं चुप हो जाता हूं।
अच्छा चलिए, आपने मुझसे पूछा, चलिए आप बोल लीजिए।
मैं आपसे उम्र में छोटा हूं, लेकिन अब छोटों का भी सम्मान करिए भाई। यही तो कह रहा हूं ना कि बोलने दीजिए। आप संसद में माइक बंद कर देंगे, यहां आवाज दबा देंगे, ऐसा तो नहीं चलेगा ना। मैं ये कह रहा हूं चित्रा जी, हम आज डिबेट करने कहां हैं? जब भी आप तात्कालिक बातों पे बहस करेंगे, ये आपको ले जाएंगे 1947 से पहले अतीत में। अतीत का मातम करेंगे, वर्तमान पे बात नहीं करेंगे। हिमाचल हारे हैं, गुजरात जीते हैं, दिल्ली हारे हैं, तीन राज्यों में चुनाव था। इसी एमसीडी में रक्षा मंत्री, फलाना मंत्री, ढिकाना मंत्री कौन नहीं उतार दिया गया?
अरे उनके जाते तो हैं, आपके तो जाते भी नहीं हैं।
अरे कमाल है, बिना गए, सुनिए, बिना गए चित्रा जी, बिना गए, सुनिए, एक एक अकेली प्रियंका गांधी ने, सुनिए ना, अब सुनिए ना मुझे, अब बोलने दीजिए मुझे, मोरबी पे, मोरबी पे इतना नाराज क्यों हो रहे हैं?
उनके जाते तो हैं कम से कम। सड़क पर उतरकर नेताओं को लड़ते हुए दिखना तो चाहिए कम से कम। आप बता रहे हैं मोरबी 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 में कौन गया कांग्रेस का बड़ा नेता? नहीं नहीं सर, एक सेकंड, कई बार नहीं, नाराज इसलिए एक सौ नहीं, बिल्कुल नहीं, 135 मैंने रिपोर्टिंग की है imran pratapgarhi, मैंने रिपोर्टिंग की है, मैं गई थी वहां पर दर्द बांटने लोगों का, आप नहीं इल्जाम लगा सकते।
मोरबी के जिक्र पे आपको तकलीफ क्यों हो रही है? क्यों तकलीफ हो रही? नहीं होनी चाहिए, नहीं हो, आपकी संवेदना, मैं भी मोरबी, मैं गया हूं मोरबी, मैं मोरबी गया हूं, मैं गया हूं मोरबी, मैं मोरबी में सभा करके आया हूं। चित्रा जी मेरी बात सुनिए, एक अकेली, एक अकेली, एक अकेली, एक अकेली प्रियंका गांधी ने हिमाचल में, एक अकेली प्रियंका गांधी ने हिमाचल प्रदेश में, कौन जाएगा कौन नहीं जाएगा ये आप थोड़ी निर्णय करेंगी, ये आप निर्णय नहीं करेंगे, ये हमारी पार्टी निर्णय करेगी।
आप बात कीजिए ना, ना नाम बताइए, एक नाम बताइए नेता का, एक नाम बताइए नेता का। नरेंद्र मोदी जी गए तो मोरबी में कौन गया कांग्रेस का? क्यों नहीं जाती है कांग्रेस पार्टी वहां पर? ये नहीं, जनता, जनता अगर, जनता अगर मुश्किल में है तो उसकी मुश्किलों को हल करने के लिए, दर्द बांटने के लिए आप नहीं जाएंगे और कहेंगे कि
और इस पर आप बहुत उत्तेजित भी नहीं होंगी। मेरी बात सुनिए, मेरी बात सुनिए, कहां नहीं गया? अशोक गहलोत जी गए थे, जिस दिन ये हादसा हुआ उसी दिन विजुअल उठाइए, हमारे प्रदेश अध्यक्ष गए थे, अशोक गहलोत जी गए थे, उठाइए विजुअल, दिखाऊं आपको खोल के अभी।
हम्म, मोरबी में आपके राहुल, एक सेकंड सर, पहले तो एक सेकंड, आप प्रधानमंत्री से तो आप सीधे प्रधानमंत्री की बात पर सीधे राहुल गांधी को लेकर आते हैं, तो पूछा जाएगा ना पलट के imran pratapgarhi जी, इतना नाराज मत होइए।
मोरबी में अब अब, अब आप आ जाएंगे कि राहुल जी क्यों नहीं गए थे। मेरी, मेरी बात, मेरी बात सुने, मेरी, मेरी बात सुने। अब देखिए, देखिए, हिमाचल प्रदेश में एक अकेली प्रियंका गांधी जी ने इनके राष्ट्रीय अध्यक्ष, इनके प्रधानमंत्री जो कि हमारे प्रधानमंत्री भी हैं, बाकी पूरी इनकी कैबिनेट, सबको अकेले धूल चटाया।
हाँ, हम्म,
चटाया कि नहीं चटाया?
वहां के स्थानीय नेता,
स्थानीय नेताओं ने भी।
हाँ,
लेकिन मजे की बात आपको बताऊं, मैं पूरे गुजरात में गया, गुजरात के मुख्यमंत्री का नाम ग्रामीण अंचल में किसी को पता ही नहीं था। विश्वास करिए, ये, ये सच।
ये तो सच है, ये तो सच है, हाँ,
हाँ, धन्यवाद। आप, मुझे आपकी ये खूबी अच्छी लगती है।
हम्म, नहीं नहीं तारीफ मत कीजिए, नेता लोग तारीफ करते हैं तो डर ही लगता है, तारीफ छोड़ दीजिए मेरी।
चित्रा जी में, चित्रा जी में एक उत्तर प्रदेश जिंदा है। मुझे अच्छा लगता है कि चित्रा जी में एक उत्तर प्रदेश जिंदा है, जो ये कभी-कभी सही बातों पर मुहर लगाती हैं।
हाँ,
खुशी इस बात की। अब रही
ए, ए, एक लाइन और
देखिए,
भारत जोड़ो, अब भारत जोड़ो यात्रा के, देखिए, आप, अब
बोल दे, एक लाइन, एक लाइन और। अब यूपी चले गए आप, हिमाचल प्रदेश में जीत का क्रेडिट प्रियंका गांधी को,
बोल तो दिया
सबको,
दो सीटें आई हैं यूपी में,
इन्होंने, आपको न्यूज दे दी कि जीत का
सबको, सबको,
दो सीटें आई हैं,
क्रेडिट प्रियंका गांधी को।
सबको है कांग्रेस के,
हाँ, दो सीटें यूपी में आई हैं कांग्रेस
आप
नहीं मेरी बात सुनो,
को।
लपेटेंगे।
अब यहां मजे की एक बात बताऊं, बहुत मजे की बात।
हाँ,
मोदी जी गुजरात जीते तो आप ही ने टीवी चैनल, जितने सारे चैनल उठा के देख लीजिए, स्क्रीन पे सबसे बड़ी फोटो किसकी है? मोदी जी की। लेकिन हिमाचल हारे तो वहां किसकी फोटो लगाई गई? नड्डा जी की। कमाल है भाई। एमसीडी हारे तो किसकी फोटो लगाई गई? यहां के प्रदेश अध्यक्ष की।
अब जवाब दे दूं?
नहीं मतलब
अब जवाब दे दूं?
जीत मतलब जीत आप, जीत, जीत की क्रेडिट प्रधानमंत्री जी, तो हार की क्रेडिट कौन लेगा?
क्या चाहते हैं आप कि किसकी फोटो लगनी चाहिए? हाँ, अरे गुजरात
हाँ, मैं जवाब देता हूं,
हार की कौन लेगा?
उनका गृह राज्य है, गुजरात
सुनिए।
हार की कौन लेगा?
उनका गृह राज्य है, वहां पर मोदी के नाम पर चुनाव लड़ा, 50
हार की कौन लेगा?
नहीं नहीं नहीं, मैं, मैं जवाब दे रहा
किलोमीटर
मोदी जी के नाम पे
हूं।
30 किलोमीटर से ज्यादा का उन्होंने रोड शो किया।
चुनाव था हिमाचल में, हिमाचल में किसके नाम पर चुनाव था?
अरे 50 किलोमीटर का अहमदाबाद में, अगले दिन 30 किलोमीटर से ज्यादा का रोड शो किया।
हिम, हाँ मैंने देखा, मैंने देखा एम्बुलेंस को रास्ता दिया था, सबसे बड़ी खबर यही थी, मैंने देखा था उसे, एम्बुलेंस को रास्ता दिया था।
आ, देखिए, मैं अब, आप जवाब,
आप मुझे बताइए चित्रा जी के, अरे भाई आपने भी बहुत देर बोला था भाई, अरे
अरे अब काफी देर हो गई, जवाब दे दूं? अब इतने क्वेश्चन है।
ठीक है, बोले बोले जल्दी से।
बोलने दीजिए।
बोलिए बोलिए बोलिए।
आप मुझे बताइए कि गुजरात उनका गृह राज्य है, गुजरात में उनकी फ़ोटो लगी, उनके नाम पे चुनाव था।
हाँ।
मैं प्रधानमंत्री जी का हिमाचल का भाषण सुनाऊं आपको, जिसमें वो कह रहे हैं कि हिमाचल वालों आप वोट देंगे तो नरेंद्र मोदी को मिलेगा। सुनाऊं? तो किसके नाम पे चुनाव था?
हम्म।
प्रधानमंत्री जी के नाम पे चुनाव था।
सुधांशु जी।
लेकिन जीत प्रधानमंत्री जी की, हार जेपी नड्डा जी की।
हम्म सुधांशु जी।
कमाल है भाई।
देखिए प्रियंका जी ने इन्होंने कहा बहुत अच्छा काम किया हिमाचल ने, वैसे अद्भुत काम किया है। ये तो कांग्रेसियों ने नहीं सोचा होगा कि हिमाचल में गुजरात से दोगुनी सीटें मिल जाएंगी। हिमाचल में गुजरात से दोगुनी सीटें मिली और जहां तक गुजरात के चुनाव को मोदी जी से जोड़ने की बात है तो हमने नहीं जोड़ा जनाब। मधुसूदन मिस्त्री ने कहा था कोट अनकोट मोदी को औकात बता देंगे। आपके राष्ट्रीय अध्यक्ष खड़गे जी ने, अब राष्ट्रीय अध्यक्ष से तो ऊपर आप कुछ नहीं कह सकते, यहां रावण नजर आता, कहां बोला गुजरात में, जनता ने दिखा दी कि किसकी औकात क्या थी। और मोदी जी के लिए आप लोग कभी फूलों का हार लेके नहीं आए, घृणा और वैमनस्य के अंगारों का हार लेके आए। पर यह वो शख्सियत है जिसके लिए एक लाइन कहूंगा, अंगार हार उनका जिनकी सुन हाँक समय रुक जाता है, आदेश जिधर कर देते हैं इतिहास उधर मुड़ जाता है।
सुधांशु जी की ये बात पूरी तरह झूठ है, मैं यही साबित कर दे रहा हूं। ये कह रहे हैं कि हम उनके लिए हमेशा हमेशा घृणा लेके आए।
मधुसूदन मिस्त्री नहीं बोले थे, मधुसूदन मिस्त्री नहीं बोले थे। अरे बताइए, महाराष्ट्र के आपके नेता अब्दुल शेख बोले,
नरेंद्र मोदी जी को, नरेंद्र मोदी जी को, नरेंद्र मोदी जी को संसद में राहुल जी ने गले लगाया था कि नहीं लगाया था?
अरे उसके बाद क्या किया था ये भी तो बता दीजिए।
अरे कमाल है, क्या किया था और बताइए ना, क्या किया था?
एक कहीं बैनन अनेक कहीं नैनन।
गले लगाया था कि नहीं लगाया था? गले लगाया था कि नहीं लगाया? आप चलिए सुधांशु जी, आप चलिए, कल मेरे साथ बूंदी चलिए, चलिए हम आपको राहुल जी के गले लगवाते हैं।
अरे उसके बाद, अरे उसके बाद जो आंख से काम किया था वो बताइए ना। अरे जनाब सुनिए सुनिए, एक मिनट एक मिनट, कही बात से ज्यादा असर आंखों के इशारे का होता है, इसीलिए कहा गया एक कही बैनन अनेक कही नैनन।
आप चलिए मेरे साथ, गले लगाएंगे राहुल जी आपको, चलिए। हाँ, और जिनको
तो राहुल गांधी ने जो आंख से किया था उससे सब पता लग गया था कि वो गला लगाया था गले पर।
जानते हैं राहुल जी ने उस समय आंख से क्या कहा था? बड़ा मजे का सुना।
ठीक है, क्लोजिंग कमेंट जल्दी से।
राहुल जी ने अंत में क्या कहा था? सिंधिया जी को आंख से इशारा करके कहा था कि जाइए भाजपा में, आपकी जगह वही है। चले गए।
ऐसा कहा था सुधांशु जी, एक लाइन।
भाई मैं तो दावा नहीं करता, इनकी पार्टी के अंदर सब कुछ पता है।
अब मैं कह रहा हूं भाई, जैसे ये बड़े-बड़े दावे करते हैं कि हम अंगार लेके आए, हम बता रहे हैं भाई, हम बता रहे हैं, हम बता, हम बता रहे हैं।
सुनिए ना, सुनिए, वो किस जमाने की बात है। अच्छा उसके बाद फिर सिंधिया जी को टिकट क्यों दिया भाई? वो तो मध्य प्रदेश चुनाव से पहले की बात है, फंस गए अब आप।
आपने क्यों लिया? आपने क्यों लिया लोगों को?
अरे भाई आपने प्रदेश अध्यक्ष बना दिया, मतलब गजब है भाई।
आपने क्यों लिया? आपने क्यों लिया लोगों को?
जिसके लिए कह रहे थे भाजपा में चले जाओ, उसे मध्य प्रदेश का प्रदेश अध्यक्ष बना दिया। जनाब थोड़ा संभल के साहब, जैसे लखनऊ में लोग होते थे कहते थे फेंक दिया आप साहब, रफू करते नहीं बन रहा है।
आप मुझे ये बताइए, ये मुझे बताइए, आप, आपको हर कांग्रेसी, आपको हर कांग्रेसी बुरा लगेगा, लेकिन हर कांग्रेसी को एन केन प्रकारेण साम दाम दंड भेद का इस्तेमाल करके उसे ले लेना है।
अरे मुझे कहां बुरा लग रहा
जब इतने हमारे कांग्रेसी आपको बुरे लगते हैं तो अपने यहां लेकर के उनको, अपने लोगों का टिकट काट के हमारे कांग्रेसियों को आप जो जगदम्बिका पाल को लेकर के उनको चुनाव लड़ा दिया। पचासों उदाहरण है, कितने कितने कितने।
आपके लोग भी तो चले जाते हैं ना, अब आप imran pratapgarhi तो जा नहीं रहे हैं,
देखिए कांटे,
नहीं। वैसे एक बात बताऊं,
आपके जो लोग जाना चाहते हैं उनको वेल-, welcome कर रहे हैं।
कांटे, ये मुश्किल वक्त है। मैं अक्सर एक बात कहता हूं, ये
जल्दी
वैसे एक बात बताएं,
मुश्किल वक्त है, ये लड़ाई मुश्किल है, इनसे वही लड़ पाएगा।
से, ठीक है, ठीक है, हाँ हाँ।
इस सरकार की दमनकारी नीति के खिलाफ वही लड़ पाएगा जो मजबूती के साथ खड़ा होगा।
भारत जोड़ो से वोट हासिल होगा क्या कांग्रेस को?
कांटे गुल के साथ नहीं चल सकते हैं, बुजदिल खुल के साथ नहीं चल सकते हैं, रास्ते में जो छोड़ गया उसे जाने दो, सब राहुल के साथ नहीं चल सकते हैं।
ठीक है, आपकी इसी बात के साथ कांटे गुल के साथ नहीं चल सकते। इमरान जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका सुधांशु जी।
चलिए, इन्होंने कांटे पे कहा तो मैं एक ही लाइन कह के खत्म करता हूँ।
फिर अगला शेर मैं फिर सुनाऊंगा।
नहीं नहीं, बस अब
मैं तो शायर हूं, ये
नहीं नहीं, सुनिए,
क्लोजिंग, अब समय नहीं है, समय नहीं है, समय नहीं
मुझे छेड़ेंगे तो मुझे सुनाना ही
इन्होंने कांटे
है सर, जल्दी से
पड़ेगा ना।
पे कहा तो हम उस विचार
एक क्लोजिंग, समय
उधर नेहा जी, नेहा जी
को मानते हैं।
नहीं है सर,
खत्म
अरे भाई, मैं
समय नहीं
कर रही हैं,
आपके में डिस्टर्ब नहीं कर रहा था।
है, बस जल्दी से सुधांशु।
अब मैं भी डिस्टर्ब नहीं कर रहा हूं।
हम भी कांटे के लिए कह रहे हैं, हम वो हैं, वो पथ क्या पथिक कुशलता क्या, जो पथ में बिखरे शूल ना हो, और नाविक की धैर्य परीक्षा क्या, ये धाराएं प्रतिकूल ना हो।
जिस पथ पर शूल न हो धाराएं प्रतिकूल।
हम प्रतिकूल धारा में पार्टी को कहां जगह सकते हैं?
बिल्कुल यही सोच करके राहुल गांधी जी भारत जोड़ो यात्रा पे निकले हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद आप दोनों का।
धन्यवाद।
तकाजा है वक्त का कि तूफान से जूझो, कहां तक चलोगे किनारे किनारे। देखना महत्वपूर्ण रहेगा कांग्रेस पार्टी भारत जोड़ो यात्रा के जरिए वोट जोड़ो यात्रा 2024 के ठीक पहले अपने लिए इकट्ठा कर पाती है या फिर नहीं। इमरान आपका, सुधांशु जी आपका बहुत शुक्रिया aajtak एजेंडा के इस मंच पर आने के लिए, बहुत धन्यवाद।
और जाने से पहले इमरान जी और सुधांशु जी से गुजारिश है मेरी कि अपना एजेंडा अगले एक साल का कृपया उस टच स्क्रीन पर लिख दें। सुधांशु जी के साथ शुरुआत कर लेते हैं। सर, जो भाषा आपको सहज लगे, हिंदी इंग्लिश मिक्स भी लिख सकते हैं। सर पढ़ के भी बता दीजिएगा आपने लिखा क्या है और नीचे अपना हस्ताक्षर कर दीजिए।